तो दोस्तों आप में से जितने भी क्रिएटर हैं या फिर जो भी मैक्सिमम क्रिएटर्स होते हैं उनका मन में एक इच्छा होता है कि हमारा चैनल मोनेटाइज कब होगा, लाइक वन थाउजेंड सब्सक्राइबर कब कंप्लीट होगा, four thousand hours watch time कब कंप्लीट होगा और हमारा चैनल मोनेटाइज होगा। मोनेटाइज होने के बाद हमारे चैनल पर एड्स आएगा और उससे हमें बेनिफिट होगा, एडसेंस पे डॉलर्स बनेंगे और हमें जो है बैंक अकाउंट में पैसा आएगा। ये हर एक क्रिएटर की इच्छा होता है कि कब कंप्लीट होगा, कब पैसा आएगा। लेकिन दोस्तों youtube पे क्या आप लोगों को पता है कि एक ऐसा चैनल है जो कि मोनेटाइज ही नहीं करके रखे अपने चैनल को। जी हाँ दोस्तों, जो कि चैनल का नाम है sandeep maheshwari, आप लोगों को पता ही होगा, जो कि एक मोटिवेशनल स्पीकर है sandeep maheshwari, जिनका मोटिवेशनल चैनल है और जिसमें बीस मिलियन सब्सक्राइबर्स है, बीस मिलियन, दो करोड़। लेकिन उन्होंने अपने youtube चैनल को मोनेटाइज किया ही नहीं है, डीमोनेटाइज करके रखा हुआ। उनसे एक बार पूछा गया था कि आपने अपने चैनल को मोनेटाइज क्यों नहीं करके रखा, क्योंकि दोस्तों ये एक बहुत बड़ी सोचने वाली बात है कि जब बीस मिलियन सब्सक्राइबर है और मिलियन ऑफ व्यूज आते हैं सारे वीडियोज पे, तो उनका आप समझ सकते हो कि मंथली इनकम कितना हो सकता है। लाखों पैसे वो चाहे तो कमा सकते हैं अपने youtube चैनल से एड्स के थ्रू, बट उन्होंने अभी तक अपने चैनल को मोनेटाइज नहीं करके रखा है। तो उनसे पूछा गया था एक इंटरव्यू पे कि आपने मोनेटाइज क्यों नहीं करके रखा, तो उनका कहना यही था कि मेरे वीडियो जो देखने आते हैं, तो मान लीजिए उन्होंने थंबनेल पे पढ़ा अपने दिमाग को कैसे शांत करें, ठीक है, एक वीडियो टॉपिक है मान लीजिए उनका, तो कोई उस कोई जो है उस वीडियो को क्लिक किया, लेकिन उसका माइंड डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा जब वो बीच में ऐड आ जाएगा, चाहे वीडियो का चलते चलते बीच में ऐड आ जाए या फिर वीडियो जैसे ही उन्होंने क्लिक किया फर्स्ट में ही वीडियो ऐड आ गया। तो उनका यही कहना था कि मैं नहीं चाहता कि मेरे जो जितने भी ऑडियंस है उनका माइंड डिस्ट्रैक्ट हो कहीं और, वो जिस सोच से देखने के लिए वीडियो पर क्लिक किया है वो फुल फोकस के साथ मेरे स्पीच को सुने और मेरे वीडियो को देखकर कुछ समझे और कुछ अपना जिंदगी में कुछ अच्छा करे, कुछ सीखे। इसीलिए उन्होंने अपने चैनल को मोनेटाइज नहीं करके रखा। यहाँ तक कि दोस्तों sandeep maheshwari सर का जितने भी सेमिनार्स होते हैं वो भी बिल्कुल फ्री होता है, कुछ भी उन्होंने पैसा से लेकर के कुछ भी नहीं किया है। youtube पे उनका पूरा का पूरा टोटली not profitable channel है youtube का सबसे बड़ा। तो अभी दोस्तों youtube पे जो है एक नया रूल आया है, जो कि आप लोगों को पता होगा, जिस पे मैंने वीडियो बनाया था, YouTube changes his terms of service, और उसमें कहा गया था कि एक जून से एक जो है टर्म्स एंड सर्विस चेंज हुआ youtube का, जिसमें youtube को अब फुल राइट कि वो अपने प्लेटफॉर्म पे जितने भी वीडियोज है वो उस पर ऐड चला सकता है। लाइक वो youtube पार्टनर प्रोग्राम पे जो है ऐड हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता, मतलब मेरा चैनल मोनेटाइज हो या ना हो, youtube को फुल राइट है कि वो आपके चैनल पर ऐड चला सकता है। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आपको ऐड का पैसा आपको मिल जाएगा, मतलब क्रिएटर को, और अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो youtube ऐड चलाएगा आपके वीडियोस पर और पैसा youtube ले लेगा। तो यहाँ पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम sandeep maheshwari सर का हो गया है, क्योंकि दोस्तों वो नहीं चाहते हैं कि उनके वीडियो पे ऐड चले। sandeep maheshwari सर का कहना है कि वो youtube को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, youtube प्लेटफॉर्म को प्यार करते हैं, लेकिन वो एड्स को बहुत ज्यादा हेट करते हैं, क्योंकि उनसे उनका ऑडियंस का दिमाग डिस्ट्रैक्ट होता है। अब उनका ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया है कि अब जो उनके भी चैनल पर तो ऐड चलाएगा, youtube को तो फुल राइट है, एक जून से ये रूल भी लागू हो जाएगा। तो दोस्तों उन्होंने जो है एक ओपन लेटर पोस्ट किया है youtube के लेकर के, इसी पे आज का ये वीडियो है।
तो ये लेटर मैं यहाँ पर मैं लगा दूंगा स्क्रीनशॉट। बाकी मैं ये लेटर पे बहुत सारा कुछ लिखा हुआ है जो कि मैं फुल एक्सप्लेन कर देता हूँ अभी आप लोगों को, आप लोग इसको रीड कर सकते हो स्क्रीनशॉट लेकर के, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले कहने का मतलब इनका ये था कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है an open letter to YouTube India. इन्होंने किया है ट्वीट, ट्वीट भी किया है, इंस्टा पे भी youtube इंडिया को टैग किया है और कहा है कि हम लोग यूट्यूबर जितने भी क्रिएटर होते हैं, हम लोग youtube जो है हमारे लिए ऐसा नहीं है कि youtube नहीं है तो कुछ नहीं, हमारे में वो टैलेंट है जिस वजह से आज हमारा कुछ ना कुछ नाम है, लोग हमें पसंद करते हैं, लोग हमारे कंटेंट को पसंद करते हैं। और हम जैसे क्रिएटर जो है youtube पे फुल टाइम देते हैं, मनी देते हैं और फुल एनर्जी देते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंटेंट क्रिएट करने के लिए। लाइक मैं अभी यहाँ पर बैठा हूँ तो अभी मेरा फैन ऑफ है, ए सी ऑफ है, लेकिन गर्मी में भी तो कंटेंट मैं बना रहा हूँ, तो मेहनत तो मैं भी कर रहा हूँ, टाइम भी दे रहा हूँ, फुल एनर्जी भी हूँ और पैसा भी इन्वेस्ट कर रहा हूँ, डे बाय डे इंप्रूव भी कर रहा हूँ। तो इसीलिए उनका यही कहना था कि youtube जो है अपने आप को, अगर मैं अपने लैंग्वेज में बोलूँ तो अपने आप को भगवान नहीं समझना चाहिए, ठीक है। उन्होंने सिर्फ हमें एक प्लेटफॉर्म दिया, बट चाहे तो अगर हमारे में टैलेंट था हम कोई भी प्लेटफॉर्म से आगे बढ़ सकते हैं। अब इनका यह भी कहना था वो जो है youtube को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, बट उनका एड्स से बहुत ज्यादा हेट है क्योंकि उनके ऑडियंस का दिमाग डिस्ट्रैक्ट होता है। बाकी उनका जो है लास्ट यही कहना है कि वो नहीं चाहते हैं कि उनके चैनल पर एड चले, ये रूल उनके चैनल पर नहीं लागू होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। youtube पे जो रूल होता है वो सबके लिए होता है। तो इनका ये कहना है कि youtube का एक जो दोस्तों प्रीमियम सर्विस आता है, जिससे अगर आप उनका प्रीमियम पैक को परचेस कर लेते हैं youtube का, तो आपको ऐड नहीं दिखेगा। मतलब वो क्रिएटर के लिए, ऑडियंस के लिए होता है, सॉरी ऑडियंस जो जैसे हम वीडियो देखते हैं youtube पे तो किसी किसी को ऐड पसंद नहीं है, तो आप चाहे तो इनका प्रीमियम पैक ले सकते हैं youtube का, जो कि मंथली कुछ पैसे पे करना पड़ता है, जिससे आपको कोई भी ऐड नहीं दिखाया जाएगा। तो sandeep maheshwari सर का कहना यह है कि अगर आपको क्रिएटर के थ्रू पैसे ही कमाना है तो आप एक ऐसा रूल बना दो जैसा आपने बना कर रखा है कि प्रीमियम पैक लेकर के ऐड चाहे तो क्रिएटर नहीं देख सकता, मतलब ऑडियंस नहीं दे सकता, तो आप एक ऐसा रूल बनाओ कि अगर जो क्रिएटर है अगर वो चाहे तो अपने चैनल पर ऐड नहीं चलाएगा और उसके लिए मुझे अगर पे करना पड़े कुछ पैसा तो मैं मंथली पे भी कर दूंगा। यही इनका कहना है लेटर। मतलब उनका कहना यह है कि अगर आपको मेरे थ्रू से पैसा कमाना है, youtube को ये बोल रहे हैं, तो आप मेरे से कुछ मंथली पैसे ले लो, मैं दे दूंगा, लेकिन मेरे चैनल पर ऐड मत चलाओ। तो ये एक बहुत अच्छा इनका सोच है और ये सबके लिए इफेक्टिव होगा। लाइक कोई भी क्रिएटर हो, आप भी अगर youtube पे कभी आपका चैनल मोनेटाइज होता है तो आपके लिए भी ये लॉस है अगर ये टर्म सर्विस अगर चेंज होता है और ये रूल लगता है। ये कैसे? लाइक दोस्तों क्या होगा कि देखिए अभी किनके चैनल पर ऐड चलता है, जिनका चैनल मोनेटाइज है, और मोनेटाइज करवाने के लिए कितना मेहनत लगता है वो आपको अच्छी तरह से पता होगा। बहुत मेहनत है, एक एक हज़ार सब्सक्राइबर करो, वॉच टाइम करो, तब जाके आपका चैनल मोनेटाइज होता है। और अब जो है ऐड youtube क्या करेगा कि विदाउट चैनल जिसका मोनेटाइज नहीं उस पर भी ऐड चलाएगा, मतलब आपका इनकम डाउन होगा। इसका डायरेक्टली प्रोपोर्शन यही निकलता है, ठीक है। क्यों दोस्तों? क्योंकि अभी ऐड जो है सिर्फ मोनेटाइज चैनल पर चलता है और ऐड का क्वांटिटी तो बढ़ नहीं रहा है। मान लीजिए पाँच सौ ऐड है और youtube को पाँच सौ चैनल पर ऐड चलाना है। अब youtube क्या करेगा कि पाँच सौ मोनेटाइज चैनल पर ऐड पहले चलाता था, अब उनके सामने पाँच हज़ार चैनल मिल जाएगा, क्योंकि मोनेटाइज रहे ना रहे youtube को कोई फर्क नहीं पड़ता।
तो सारा ऐड क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा मैक्सिमम टाइम पे, और डिवाइड होगा तो आपका सीधे आर पी एम डाउन होगा, पैसा इनकम कम होगा, एडसेंस पे डॉलर कम बनेगा, मतलब हमारे लिए भी ये इफेक्टिव है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद क्या है, तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि youtube पे जो है, सॉरी sandeep maheshwari सर ने TWITTER पर ये ट्वीट किया था और इन्होंने कहा है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जितना हो सके इनको टैग करें youtube इंडिया को, ताकि ये रूल चेंज ना हो। तो आप लोगों को करना यही है कि इनका जो है मैंने ट्वीट का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, जाकर के क्लिक करना और जितना हो सके इसको रिट्वीट करना और अपना जो भी थॉट है वो भी आप यहाँ पर पोस्ट कर सकते हो youtube इंडिया को टैग करके, ताकि ये रूल चेंज ना हो, क्योंकि इससे हमें भी लॉस है, सिर्फ इनको लॉस नहीं है। तो I hope आप लोग को आज का वीडियो से मैं क्या कहना चाहता हूँ समझ में आ गया है, और आप लोग को इनका थॉट कैसा लगा, क्योंकि एक ऐसा एकमात्र youtube पे, सॉरी पूरे वर्ल्ड पे एकमात्र ऐसा क्रिएटर है ये एकमात्र जो कि अपने चैनल से कोई भी पैसा नहीं कमाते हैं, कहीं से भी नहीं, चैनल हो, सेमिनार हो, कुछ भी हो, कहीं से एक भी रुपया ये पैसे नहीं कमाते हैं, क्योंकि ये थोड़ा समाज सेवी टाइप के इंसान है। इनका कहना यही है कि मुझे पैसे से मतलब नहीं है, मैं अगर किसी के लाइफ में कुछ अच्छा कर सकता हूँ, कुछ अच्छा थॉट्स डाल सकता हूँ, वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों आप लोग चाहे तो इनके ट्वीट को रिट्वीट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड I hope आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई, अगर पसंद है प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और आपका कोई भी सुझाव होता है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।